हाई एवरीबड़ी कैसे हैं आप लोग आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे सेफ होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे तिस इस रुजिका एन वेलकम तो मैं चानल सो आज हम डिसकस करने वाले हैं क्लास 12 बीस्ट का सिलेबस और सेशन 23-24 और सिलेबस जानना ओविसली बहुत इंपोर्टेंट है जिसे आपको पता चले कि पूरे साल आपको पढ़ना क्या है तो डीटेल में हम पूरा डिसकस करेंगे सिलेबस क्या-क्या यूनिट्स हैं क्या- आपका यह प्रिंसिपल्स एंड फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट दूसरा है आपका पार्ट यह बिस्निस फिनेंस और मार्केटिंग तीसरा है आपका प्रॉजेक्ट वर्क तो पहले पार्ट में जो यूनिट्स हैं वह आपकी टोटली रिलेटेड हैं मैनेजमेंट से याने कि म बिस्निस dollar मार्केटिंग से फिरेलेटेड बहुत सारे टर्म और चीज़ें बहुत इंट्रिस्टिंग कि वाली यह पार्ट बहुत इंट्रिस्टिंग है और प्रजेक्ट वर्च तो ऑफुझली आपके स्कूल त्छू पढ़ंगे किस फॉर्म में वह आपके हां आपसे अ मचते हैं सबसे पहले देखो part A मैंने बताया और ये part B मैंने आपको बताया part A में क्या-क्या है units के नाम पढ़ लो पहले तो सबसे पहली है आपकी ये nature and significance of management जो मैंने स्टार्ट कर दिया है इसका वीडियो भी आपको जल्दी ही मिल जाएगा तो इसमें मैंने फॉर्स टॉपिक स्टार्ट कर दिया है पहला हो गया nature and significance of management फिर है principles of management, business environment, planning, organizing, staffing, directing and controlling ये जो पाँच units है ये पाँच क्या है ये पाँच management process के steps है तो मैंने क्या पताया part A में पूरा management पढ़ना है तो management से related जितनी चीज़े होंगे सब पढ़ेंगे तो हमने management के बारे में पढ़ना है सबसे पहले उसका nature, significance, उसके principles, उसके business environment क्या होना चाहिए फिर पाँचो जो steps है इनके बारे में हम पढ़ेंगे एक-एक करके detail में सोच रहों किता detail में पढ़ना है पूरा एक-एक chapter एक-एक step पर planning, organizing, staffing, directing, controlling, तो यह आपको पढ़ना है और यह जो पूरा part A है, यह कितने number का है आपका, 50 number का, तो पार्ट A की अगर हम बात करें तो वो हो गया आपका 50 number का, अब part B में क्या आता है, business, finance and marketing, उसमें क्या-क्या है आपका, पहला है financial management, दूसरा है financial markets, financial management is different from financial markets, तीसरा है consumer protection, यह पुर और चौथा है marketing management, यह भी theoretical है, almost सारा ही theoretical है, ठीक है, और कुछ-कुछ theories और principles होंगे, तो यह क्या है, business, finance and marketing, इन सबसे related, जो भी जीज़े हैं, वो आप इन 4 units में पढ़ोगे, ठीक है, तो total किती units है, 8, 9, 10, 11, 12, ठीक है, यहाँ पे, sorry, यह गलत हो गया, यह 11 है, और यह 12 है, यह यहाँ कि total 12 units है, जो की दो parts में divided है, part A में 8 units है, इसमें किती है, 8 units है, और जो part B है, वो आपका कितने number का हो गया, वो आपका 30 number का है, उसमें 4 units है, right, कितने number हो गया, 80 marks हो गया है, बचे हुए, जो 20 है, वो आपके कहां से आएंगे, वो आएंगे आपके project से, और इसके स आती है, आपका 100 number का पूरा economics, यह business studies का paper हो जाता है, तो part A, part B आप समझ गए हो, अब एक एक करके हम detail में समझ लेते हैं, क्या-क्या है, सबसे पहली आती है, आपका first unit, यानि की nature and significance of management, इसमें हम ही क्या पढ़ना है, management का nature, उसका significance, उसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, उसके concepts, objectives और important सबसे पहला, फिर उसके functions क्या है, जो मैंने आपको बताया थे ना, planning, organizing, staffing, directing, controlling लियाने कि उसके process के steps, यह हम पढ़ेंगे short में, फिलाल short में, अलग से chapter भी है, मैंने बताया, फिर उसका coordination क्या होता है, coordination, coordination, important concept है management में, वो हम पढ़ेंगे, management as science, art and profession, management as a science क्या है, as art क क्या है, वो हम देखेंगे, फिर उसके कुछ levels है, वो हम समझेगे, ठीक है, फिर आती है आपकी दूसरी unit, जो कि है principles of management, पहले में nature और significance, दूसरी में principles, इसमें हम को अलग-अलग जो, कह सकते हो, आप economists रहे हैं, analysts रहे हैं, उन्होंने जो आपके principles बताये हैं, वो हम management, टेलर ने कुछ आपके principles दिये हैं, techniques दिये हैं, फिर क्या है principles of management होता, क्या है concept और significance overview देखेंगे, और इसी तरह फे ओल्स principles, टेलर का principles क्या है, management के फेओल ने क्या principles दिये हैं, यह important है, ठीक है, तीसरी unit आती है, आती है business environment, business environment में क्या है, कि उसके dimensions क्या होने चाहिए, economics, social, technological, political and legal, यह dimensions है, इन dimensions, यह dimensions कैसे होने चाहिए, मतलब क्यों होने चाहिए, इन का importance क्या है, यह सारी चीज़े पढ़ेंगे, फिर आता है एक demonetization, business environment का concept और importance, यह सारी चीज़े हमें किसमें पढ़नी है, unit 3 में, तो business environment के बारे में पढ़ना है, फिर अब इसके बाद आता है आ से start हो जाते है steps, यानि कि management के जो process के steps है, पहला है planning, planning के बारे में जितनी सारी चीज़े हैं वो अपने पढ़नी है, उसके process, उसकी importance, limitation, concept, objectives, strategy, everything, फिर आता है और गेनाइजिंग, second step, उसका भी वही से, सब में वही पढ़ना है, उसका concept, importance, उसका process, उसके functions, elements, importance, यह सारी च स्टाफिंग, स्टाफिंग में मतलब हम कैसे कैसे employees को recruit करेंगे, selection का process क्या होता है, दो process, selection and recruitment, उसका importance क्या है, human resource management क्या है, methods of training, कि स्टाफ को बहुत साई चीज़े हैं, यह सब पढ़ेंगे, फिर आता है आपका directing, चौथा step, चौथा step आपका क्या है, directing, अब management, जो इंसान करते हैं, managers जो होते हैं, वो कैसे direct करते हैं, अपने employees को, staff को, तो उसमें formal, informal communication, barriers to effective communication, motivation, और एक important, मतलब थिवरी है, Maslow's hierarchy of needs, Maslow's needs की थिवरी है, वो बहुत important है, financial and non-financial incentives क्या होते हैं, leadership, उसका concept और यह सारी चीज़े हैं, लास्ट आता है, controlling, controlling, controlling में आपके process क्या है, मतलब process जो होती है, controlling की उसमें क्या क्या steps है, उसका importance, उसका concept और relationship between planning and controlling, इसी के साथ आपका part A हो जाता है complete, तो part A में हमने पढ़ लिया कितनी units हो गई है, 8 units हो गई है, ठीक है, खतम, अब इसी के बाद आपका आता है, next, यानि की 9th unit, जहां से आप का शुरू हो जाता है, part B, ठीक है, part B था न, business, finance and marketing, तो ये इसमें पहली unit है, यानि की total लेखे तो 9th unit है, financial management, जिसमें क्या financial management के बारे में उसका concept, उसका role, उसके objectives पढ़ोगे, फिर fixed and working capital क्या होता है, financial decisions क्या होते है, financial planning क्या होती है, capital structure, मतलब finance related, almost सारी चीज़े, financial management कैसे क अपना है, ठीक है, वो, अब आता है, financial market, ये most important है, और साथी साथ, most interesting भी मैं बोलूगी, financial market का concept क्या है, और financial market का जो हमारा regulator है, इंडिया में, यानि की SEBI, securities and exchange board of India, उसके बारे में पढ़ेंगे, उसके objectives, उसके functions, उसकी छोटी-मोटी history की कब established हुआ, कब नहीं हुआ, money market क्य होता है, capital market क्या होता है, stock, exchange, ये सारी चीज़े, trading वगेरा, trading का procedure क्या होता है, shares वगेरा में, डिवेंजर में, trade करते हैं, ये सारी चीज़े, हम financial market में पढ़ेंगे, फिर आता है, last आपका 11th unit, last तो नहीं, second last, इसमें हमें marketing के बारे में पढ़ना है, जो भी firms होती है, वो marketing भ होता है, product, branding, labeling, packaging, price, concept, factors, determining price, price को कैसे determine करते हैं, कौन-कौन से factors होते हैं, physical distribution क्या होता है, उसके concept, components and channels of distribution, ये होता है, हमारा marketing का process, उसके बाद आता है, last आपका consumer protection, अब कोई भी firm, जब deal करती है, अपने consumer से तो उसको धिहान रखना पढ़ता है, consumer की protection का भी, right, ऐसे ही नहीं उसके लिए क्योंकि उसके against बहुत सारे acts है, तो ये सारी चीज़ें हमें इसमें पढ़नी है, जैसे कि आपका हो सकता है, concept and importance, पहले तो consumer protection act की importance क्या है, फिर वो act क्या है, 2019 माया था, meaning of consumer, rights and responsibilities of consumers, who can file a complaint, कौन-कौन complaint file कर सकता है, redressal machinery remedies available, कैसे-कैसे solution मिलता है consumers को अपनी problems का, जो भी वो शिकायते धर्ज करते हैं, उसका, वो कैसे मिलता है उनको, justice कैसे मिलता है, ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है, और इसी के साथ आपका part B complete हो जाता है, ठीक है, तो part A में हमने क्या पढ़ा, अभी हम दुबारा से देख लेते हैं, यहां से part A में क्या था, part A में 80, part A में 50 मार्क्स का है, part B 30 मार्क्स का है, और project आपका 20 मार्क्स का है, टोटल करेंगे 100 आ जाता है, और इसी के साथ आपका ये syllabus का discussion भी खतम होता है, तो अगर आपको वीडियो informative लगा हो, तो do give it a like, and yes, do not forget to subscribe to my channel, thank you. झाल